हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल study point पर, जहां पर हम पढ़ते हैं mathematics for B S C first year. And आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे फर्स्ट सेमेस्टर की फर्स्ट बुक डिफरेंशियल कैलकुलस। देखिए बच्चों, इसमें आपका चैप्टर चल रहा था envelopes, evolutes एंड involutes. इसकी एक्सरसाइज टू हम कर रहे थे एंड एक्सरसाइज टू के क्वेश्चन नंबर टू तक बच्चों हम कर चुके थे। आज जो करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए बच्चों, इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री के आपके कुछ पार्ट्स गिवन है, उनको सॉल्व करेंगे पहले। I think इसमें, हाँ जी, इसमें टोटल जो है आपके बच्चों फोर पार्ट्स है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री के टोटल फोर पार्ट्स हैं, उनको सॉल्व करेंगे। फोर नहीं फाइव पार्ट्स हैं। तो यहाँ से देखिए इसका फर्स्ट पार्ट आपके सामने लिखा हुआ है, इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे कहा क्या गया है। Find the envelopes of the straight lines x upon a plus y upon b is equals to one, where the parameters a and b are connected by the following relations। ठीक है, यानी कि आपको क्या करना है, एनवलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। किसके लिए बच्चों, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आपको गिवन है एंड इक्वेशन क्या है, x upon a plus y upon b is equals to one. ठीक है, एक इक्वेशन तो आपको ये दे रखी है, वेयर the parameter ए, जहां पर ए क्या है बच्चों, पैरामीटर है, एंड बी आर कनेक्टेड. ये दोनों ए और बी कैसे कनेक्टेड है बच्चों, कुछ रिलेशंस आपको गिवन है उनसे कनेक्टेड है। ठीक है, तो उनके लिए क्या करना है आपको, एनवलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए इसका फर्स्ट पार्ट लिखा हुआ है ए की power n plus b to the power n is equals to c to the power n. इसको लिख लेते हैं कितना, ए की पावर एन प्लस बी की power n is equals to c to the power n, और इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ से देखिए अब क्या करेंगे बच्चों, इक्वेशन फर्स्ट का और इक्वेशन सेकंड का दोनों का क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएशन कर देंगे। किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, ए के रिस्पेक्ट में करेंगे, और बी को क्या लेंगे, बी को लेंगे as a function of a. ठीक है, एंड एक्स और वाई को कैसा ले लेंगे बच्चों, कांस्टेंट ले लेंगे। एंड सी आपको ऑलरेडी गिवन है कि सी कैसा है बच्चों, एक कांस्टेंट है आपके पास में। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देंगे on differentiating equation first and second with respect to A regarding, ये A है बच्चों, ये वाला है, ठीक है, regarding B as a function of A and X and Y are constants, यानी कि डिफरेंशिएशन कर देंगे बच्चों किसके रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में, और बी को क्या लेंगे, बी को लेंगे as a function of a and x और वाई कैसे हैं, कांस्टेंट टर्म्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से करेंगे पहले, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो यहाँ पे देखिए इम्प्लाइज that equation first का डिफरेंशिएशन करोगे तो यहाँ से देखिए कितना आ जाएगा, x तो कांस्टेंट है एंड वन अपॉन ए का जब आप डिफरेंशिएशन करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस के वन अपॉन ए स्क्वायर। कैसे आया, यहाँ से देखिए वन अपॉन ए का आपको क्या करना है बच्चों, डिफरेंशिएशन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी भाई, ए है नीचे तो ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, a to the power minus one हो जाएगा। एंड जब इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो पावर आगे आ जाती है और पावर में से क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है वन, तो माइनस वन माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। और ये माइनस में है तो अपॉन में आके कैसा हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, यानी कि minus one upon a square आ जाएगा। तो सेम हमने यही तो लिखा है, माइनस के वन अपॉन ए स्क्वायर, ठीक है। सेम ऐसी किसके लिए करोगे बच्चों, y upon B, तो y तो कांस्टेंट टर्म है और वन अपॉन बी का डिफरेंशिएशन करोगे कितना आएगा, माइनस के, तो प्लस माइनस तो minus one upon b square हो जाएगा। और जब आप b का करोगे तो b का कितना हो जाएगा बच्चों, d b upon d a हो जाएगा, क्योंकि किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो आप, a के रिस्पेक्ट में कर रहे हो, ठीक है। और is equals to one तो कांस्टेंट टर्म है तो इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, जीरो। यहाँ से d b upon d a की वैल्यू निकालेंगे तो देखिए वाली दोनों टर्म माइनस की है तो माइनस कॉमन ले लोगे तो प्लस की हो जाएंगी दोनों टर्म्स, ठीक है। माइनस अगर इधर से कॉमन ले लेते हो, इधर पहुंचा देते हो जीरो में, तो जीरो पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये दोनों टर्म्स कैसी हो जाएंगी, पॉजिटिव हो जाएंगी। अब यहाँ से देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, y upon b square d b upon d a is equals to, यहाँ से कैसा है बच्चों, पॉजिटिव है, दूसरी साइड जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा, यानी कि माइनस के एक्स अपॉन ए स्क्वायर। यहाँ से देखिए बी स्क्वायर इधर डिवाइड में है तो इधर चला जाएगा किसमें, मल्टीप्लाई में, और ये वाई इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर कहाँ चला जाएगा, डिवाइड में चला जाएगा, यानी कि आपकी d b upon d a की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस के x upon b square upon a square into y। इसको मान लेना बच्चों इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक है। एक बार यहाँ तक नोट कीजिए। अब यहाँ से ऊपर देखिए बच्चों इक्वेशन टू कौन सी मानी थी, इसको माना था हमने इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। तो अब इक्वेशन टू का डिफ्रेंशिएशन कर देंगे तो लिख देंगे फ्रॉम इक्वेशन टू, इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे किसके रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ से कीजिए पावर स्टार्टिंग में आ जाएगी और ए की पावर कितनी हो जाएगी, n minus one, plus same ऐसे बी के लिए करेंगे तो कितना हो जाएगा, n into b to the power n minus one, और जब आप बी का करोगे तो कितना हो जाएगा, d b upon d a हो जाएगा। एंड सी आपकी कांस्टेंट टर्म है तो इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से भी d b upon d a की वैल्यू निकाल लेते हैं तो देखिए कितनी हो जाएगी, n into b to the power n minus one d b upon d a is equals to, ये इधर पॉजिटिव है, इक्वल के उधर जाके माइनस का हो जाएगा तो माइनस के n into a to the power n minus one. देखिए बच्चों एन से आपका एन कैंसिल आउट हो जाएगा, एन से एन कैंसिल आउट हो गया तो आपकी टर्म कितनी बच गई, d b upon d a is equals to minus a to the power n minus one, और अपॉन में ये वाली पावर देखिए इधर, सॉरी ये वाली वैल्यू इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर की साइड आके किस में हो जाएगी बच्चों, डिवाइड में हो जाएगी। तो यहाँ से d b upon d a की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई। इसको मान लेना इक्वेशन नंबर फोर। अब आप देख रहे हो इक्वेशन नंबर थर्ड में भी आपको किसकी वैल्यू मिली, d b upon d a की, और इक्वेशन फोर में भी किसकी वैल्यू मिली, d b upon d a की। तो इक्वेशन थर्ड और इक्वेशन फोर को दोनों को इक्वल रख देंगे तो लिख देंगे फ्रॉम Equation third and four we get, हमें क्या मिल रहा है बच्चों इक्वेशन थर्ड और फोर से आप देख सकते हो दोनों वैल्यूज भी इक्वल होंगी। अगर ये दोनों इसके इक्वल है और ये दोनों एक है तो ये वाली दोनों वैल्यूज भी तो एक होंगी, यानी कि minus a to the power n minus one upon b to the power n minus one किसके इक्वल होगा बच्चों, माइनस के x into b square and upon में कितना है ए स्क्वायर इंटू वाई। यहाँ से देखिए बच्चों पहले माइनस से माइनस कैंसिल आउट, इसको हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे देखिए ए की पावर माइनस वन, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं into a to the power minus one, और यहाँ पे पावर माइनस वन है तो नीचे आके पावर कैसी हो जाएगी बच्चों पॉजिटिव, यानी कि इंटू में ए हो जाएगा। और यहाँ से देखिए कितना है बी की पावर एन माइनस वन, इसको क्या लिख सकते हैं बी की पावर एन इंटू बी की पावर माइनस वन, और माइनस वन है तो ऊपर जाके कैसी हो जाएगी बच्चों प्लस वन, यानी कि ऊपर चला जाएगा कितना बी। अब यहाँ से देखिए क्या कोई टर्म कैंसिल आउट हो रही है, ए से आपका एक ए कैंसिल आउट हो रहा है एंड बी से आपका एक बी कैंसिल आउट हो रहा है। तो यहाँ से देखिए आपकी टर्म कितनी अंदर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे ए है और इंटू में वाई है तो उधर की साइड जाएगा कितना हो जाएगा a to the power n into a into y is equals to, इसकी इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी तो कितना आ जाएगा बच्चों एक्स इंटू बी, और ये b to the power n है तो ये भी किधर चला जाएगा इधर चला जाएगा। इसको आप और किस फॉर्म में लिख सकते हो बच्चों, यहाँ से देखिए y के अपॉन में आ जाएगा कितना b into B की पावर n, यानी कि b की power n plus one is equals to x upon, यहाँ पे देखिए पावर वन है, पावर्स ऐड हो जाएंगे, इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर आके किस में हो जाएगा ये डिवाइड में हो जाएगा। या फिर इसको किस किस फॉर्म में लिख सकते हैं b की पावर n into B, और इसको क्या लिख सकते हैं a की पावर n into ए की फॉर्म में लिख सकते हैं। हमने ऐसा क्यों लिखा, यहाँ से देखिए बच्चों आप इसको और किस फॉर्म में मॉडिफाई करके लिख सकते हो, y upon b upon b to the power n is equals to x upon a and upon a to the power n, इस फॉर्म में लिख सकते हो बच्चों। ये इधर डिवाइड में है तो इनटू में ही होंगे, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा इससे, लेकिन हमने क्यों लिखा वो आपको यहाँ से ऊपर पता चलेगा। देखिए यहाँ से रफ कर रही हूँ तो यहाँ पे देखिए अगर इन दोनों टर्म्स को जोड़े यानी कि y upon B और अपॉन में कितना है b to the power n है is equals to x upon a और अपॉन में a to the power n है। यहाँ से देखिए अगर इन दोनों टर्म्स को जोड़े यानी कि y upon b plus x upon a और अपॉन में कितना हो जाएगा बच्चों b to the power n plus a to the power n, plus में आगे पीछे हो तो उससे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो यहाँ से आप देख सकते हो बच्चों x upon a plus y upon b किसके इक्वल है वन के इक्वल है, तो ये वाली टर्म यहाँ से किसके इक्वल हो जाएगी वन के इक्वल, और अपॉन में देखिए a to the power n plus b to the power n ये किसके इक्वल है इक्वेशन सेकंड से c to the power n के इक्वल है, ठीक है। और ये वाली दोनों टर्म्स को अब हम सही फॉर्म में लिख लेते हैं, कितनी हो गई ये b की power n plus one is equals to x upon a to the power n plus one, और ये किसके इक्वल आ गया one upon c to the power n के इक्वल आ गया।
अब यहाँ से क्या करेंगे बच्चों, सबसे पहले तो ये मान लिया फर्स्ट मेंबर है, ये सेकंड मेंबर है एंड ये थर्ड मेंबर है। तो कौन कौन से ले लेंगे, from first equals to third, यानी कि अगर फर्स्ट टर्म को और थर्ड टर्म को इक्वल रखें तो आपकी टर्म कितनी आ जाएगी, y upon b to the power n plus one is equals to one upon c to the power n। यहाँ से देखिए इसकी इधर मल्टीप्लाई कर लो, इसकी इधर मल्टीप्लाई कर लो, तो टर्म कितनी बन जाएगी, y into सी की power n is equals to b की पावर n plus one. और अगर यहाँ से b की वैल्यू निकालनी हो तो इम्प्लाइज that b किसके इक्वल आ जाएगा, y into सी की पावर n and complete की होल पावर कितनी आ जाएगी बच्चों, one upon n plus one. कितनी हो जाएगी, one upon n plus one हो जाएगी। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए अभी तो हमने क्या लिखा, फर्स्ट और थर्ड को इक्वल लिखा, अब क्या करेंगे, सेकंड और थर्ड को इक्वल लिख देंगे। तो सेकंड इक्वल्स टू थर्ड, अगर इन दोनों मेंबर्स को इक्वल ले तो देखिए आपकी टर्म कितनी आ जाएगी, x upon a to the power n plus one is equals to one upon c to the power n। Multiply करोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी बच्चों, x into c to the power n is equals to a की पावर n plus one. और यहाँ से किसकी वैल्यू निकालें, a की वैल्यू निकालें तो इधर पावर n plus one है, दूसरी साइड जाके कितनी हो जाएगी one upon n plus one, तो ए किसके इक्वल आ गया, x into सी की पावर n और इसकी होल पावर कितनी आ गई, one upon n plus one आ गई। अब यहाँ से क्या करेंगे, a और b की वैल्यू को किस में पुट कर देंगे, इक्वेशन सेकंड में पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए लिख देंगे, now on putting the values now on putting the values of a and b in equation second, equation second में पुट करोगे तो देखिए बच्चों आपकी टर्म कितनी आ जाएगी, ए की ए की वैल्यू क्या है, ये है, तो इसको यहाँ पे पुट करोगे तो देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, x into c to the power n और कंप्लीट की होल पावर कितनी चल रही है बच्चों, one upon n plus one चल रही है, और यहाँ पे पावर ऑलरेडी कितनी है एन, तो पावर कितनी हो जाएगी n upon n plus one plus यहाँ से देखिए बी, बी की वैल्यू पुट करोगे कितनी है, ये रही y into c to the power n और कंप्लीट की होल पावर कितनी चल रही है one upon n plus one और इसकी भी होल पावर कितनी है एन है, तो यहाँ से पावर कितनी हो जाएगी n upon n plus one, किसके इक्वल है ये देखिए c to the power n के इक्वल है। यहाँ से क्या कुछ कॉमन ले सकते हो आप, देखिए यहाँ पे भी c की पावर n है, यहाँ पे भी c की पावर n है, तो इसको कॉमन लोगे तो c की पावर n और इनटू में कितना है बच्चों, इसकी पावर कितनी चल रही है, whole power n upon n plus one भी तो चल रही है, और यहाँ से देखिए अंदर कितना बचेगा, x की power n upon n plus one plus y to the power n upon n plus one और किसके इक्वल आ गया c to the power n के।
तो यहाँ से देखिए बच्चों ये वाली टर्म इधर मल्टीप्लाई में इधर जाके किस में हो जाएगी, डिवाइड में। तो टर्म कितनी आ गई, x की power n upon n plus one plus y to the power n upon n plus one is equals to c की पावर एन। यहाँ पे देखिए बच्चों जब ये इधर मल्टी तो यहाँ से देखिए बच्चों ये वाली टर्म इधर मल्टीप्लाई में इधर जाके किस में हो जाएगी, डिवाइड में। तो टर्म कितनी आ गई, x की power n upon n plus one plus y to the power n upon n plus one is equals to c की पावर एन। यहाँ पे देखिए बच्चों जब ये इधर मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड में जाएगी तो डिवाइड में पावर कैसी होगी, ये पॉजिटिव तो ऊपर जाके निगेटिव हो जाएगी, तो ऊपर लेके जाए तो कितनी हो जाएगी पावर माइनस के n square upon n plus one. इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, x की power n upon n plus one plus y to the power n upon n plus one is equals to, base same है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी, यानी कि n minus n square upon n plus one. Solve करना है इसको, कितना हो जाएगा, इधर वन एल सी एम लेके इधर कितना हो जाएगा, देखिए इस टर्म को सॉल्व करोगे तो आपकी टर्म आ जाएगी एन स्क्वायर प्लस एन और माइनस के एन स्क्वायर एंड अपॉन में कितना आ जाएगा n plus one. N square से n square cancel out, term कितनी बची n upon n plus one. यहीं पर डायरेक्ट रफ करके लिख रही हूँ मैं, टर्म कितनी आ गई बच्चों n upon n plus one आ गई and that is our answer. और हमारा आंसर भी आ चुका है यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट होता है, नोट कीजिए इसको। देखिए बच्चों इसके बाद में इसका सेकंड पार्ट आपको क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है और आपको क्या करना है, इसके लिए एनवेलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यानी कि जो आपको स्ट्रेट लाइन दे रखी है इसके लिए आपको एनवेलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ए क्या है इस रिलेशन में, पैरामीटर है, और बी क्या है, बी है फंक्शन किसका, ए का, और सी क्या है बच्चों, कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। तो अभी देखिए सबसे पहले तो जो आपकी वो वाली इक्वेशन है कौन सी, x upon a plus y upon b is equals to one, इसको इक्वेशन फर्स्ट लेट कर लेंगे। और जो ये वाली इक्वेशन है a to the power m into b to the power n is equals to c की पावर एम प्लस एन, इसको क्या मान लेंगे, इक्वेशन सेकंड लेट कर लेंगे। तो सेम ऐसे लिख देंगे कि on differentiation equation first and equation second with respect to a, a के रेस्पेक्ट में regarding regarding b as a function, regarding b as a function of a, b क्या है बच्चों, फंक्शन है किसका, a का, and x and y are constants. So now equation first से जब आप करोगे डिफरेंशिएशन करोगे किसका, इक्वेशन फर्स्ट का, तो अभी बच्चों मैंने इससे पहले वाले पार्ट में किया था और देखिए इसके फाइव पार्ट्स है, तो ये नहीं है कि मैं सभी में क्या करूंगी इक्वेशन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करूंगी, फर्स्ट वाले पार्ट में मैंने आपको करके दिखा दिया है, आप उसकी तरह ही सॉल्व कर लेना सभी क्वेश्चंस में, ठीक है। थोड़ा सा आपको अपने आप सॉल्व करना है। एंड सॉल्व करने के बाद में आपकी वैल्यू क्या आई थी बच्चों, d b upon d a की जो वैल्यू आई थी इक्वेशन फर्स्ट से कितनी आई थी, माइनस के एक्स इंटू बी स्क्वायर और अपॉन में कितना आया था वाई अपॉन ए स्क्वायर। ये वैल्यू आई थी आपकी इक्वेशन फर्स्ट से सॉल्व करके। तो इक्वेशन फर्स्ट के लिए आपको अपने आप सॉल्व करना है, इक्वेशन सेकंड के लिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ। इक्वेशन सेकंड के लिए कैसे करोगे बच्चों, इसका डिफ्रेंशिएशन कर दोगे ए के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी, m into ए की पावर m plus one, और b कैसा है बच्चों, इस बार कांस्टेंट लेंगे। यहाँ पे देखिए ये दोनों फंक्शंस है, तो इसको फर्स्ट फंक्शन लेट कर ले, इसको सेकंड। फर्स्ट फर्स्ट फंक्शन का differentiation into second function constant plus, अब क्या करोगे, फर्स्ट फंक्शन को कांस्टेंट लोगे और सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन, तो कितना आ जाएगा n into B की पावर n plus one और साथ में कितना आ जाएगा, अच्छा प्लस वन नहीं बच्चों, sorry minus one, power n minus one होती थी ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा n minus one हो जाएगा। और जब b का करोगे तो कितना हो जाएगा d b upon d a हो जाएगा और is equals to, ये तो कांस्टेंट टर्म है, इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। यहाँ से देखिए वाली टर्म पॉजिटिव है, इक्वल के उधर जाके कैसी हो जाएगी, निगेटिव हो जाएगी, तो टर्म कितनी आ जाएगी b minus n into d b upon d a किसके इक्वल आ गया बच्चों, यहाँ से minus m into b to the power n into a की पावर m minus one के इक्वल आ गया, ठीक है। अब यहाँ से ऊपर करेंगे तो देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, d b upon d a की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, तो सभी टर्म्स जो इसकी मल्टीप्लाई में उधर डिवाइड में लेके चले जाएंगे, तो टर्म कितनी आ जाएगी माइनस के m into b to the power n into a की पावर m minus one और अपॉन में कितना आ जाएगी ये वाली टर्म देखिए कितनी है, ए की पावर m into N और इंटू में कितना है बी की पावर n minus one. यहाँ से देखिए बच्चों क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि पावर n into ए की पावर माइनस वन और इसको ऐसे लिख सकते हैं बी की पावर n into B की पावर माइनस वन, इस फॉर्म में लिख सकते हैं। क्यों किया हमने ऐसा, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी फिर से वही टर्म आ जाएगी, लेकिन ये बी की पावर माइनस वन है ऊपर जाके कितना बन जाएगा बच्चों बी हो जाएगा, और यहाँ पे ए की पावर माइनस वन है तो नीचे आके कितना हो जाएगा ए की पावर वन हो जाएगा, ठीक है। हमने ऐसा क्यों किया, यहाँ से देखिए बी की पावर एन से बी की power n cancel out, m to the power a की पावर एम से ए की पावर एम कैंसिल आउट, तो d b upon d a की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों आपके लिए माइनस के m into b upon n into a आ गई, ठीक है। इसको क्या लेट कर लेना, इसको इक्वेशन थर्ड लेट कर लेना और इसको कौन सी मान लोगे, इक्वेशन नंबर फोर मान लोगे। तो अब किससे लिखोगे, from equation third and fourth, from equation third and four, equation third and fourth से यहाँ पे देखोगे ये भी d b upon d a की वैल्यू है और ये भी, तो दोनों वैल्यूज को क्या रख दोगे इक्वल पुट करोगे तो कितना आ जाएगा माइनस के m into b upon n into a किसके इक्वल आ जाएगा माइनस के एक्स इंटू बी स्क्वायर और अपॉन में कितना आ जाएगा वाई इंटू ए स्क्वायर आ जाएगा। तो एक बार यहाँ तक नोट कीजिए।
तो यहाँ से देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, इसकी इधर मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा y into m into b into a square is equals to कितना हो जाएगा x into, ये यहाँ पे क्या थी टर्म बच्चों, b थी शायद से ये, अच्छा n है n, ठीक है, x into n into a into b square, ठीक है। यहाँ से देखिए ये वाली टर्म जो x के इंटू में है वो इधर डिवाइड में आ जाएगी, जो इसके इंटू में है वो इधर डिवाइड में चली जाएगी, तो कितना हो जाएगा y upon n into a b square is equals to x upon में कितना हो जाएगा m into b into a square हो जाएगा। यहाँ से हम इसको किस किस फॉर्म में लिख सकते हैं, यहाँ से देखिए क्या हम इसको लिख सकते हैं y upon ए और अपॉन में कितना आ जाएगा n into b square is equals to, यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं x upon b. अच्छा एक सेकंड बच्चों, एक चीज का और ध्यान दीजिए जरा, यहाँ से देखिए ए से की पावर एक कैंसिल आउट हो रही है और यहाँ से बी की एक पावर कैंसिल आउट हो रही है, तो अब देखिए जरा ये टर्म किस फॉर्म में आ जाएगी, y upon n into b is equals to x upon m into a. अब ठीक है, ठीक है। अब यहाँ से देखिए आप इसको किस फॉर्म में लिख सकते हो, y upon b upon n is equals to x upon a upon m, इस फॉर्म में लिख सकते हो। क्यों लिखा, क्योंकि आप इसको अब ऐड करके लिख सकते हो, कितना हो जाएगा y upon b plus x upon a और अपॉन में कितना हो जाएगा बच्चों m plus N हो जाएगा, ठीक है। हमने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि अब आपकी तीन टर्म्स बन के इनको आप किस फॉर्म में लिख सकते हो, यहाँ से देखिए y upon b n is equals to x upon a m is equals to, यहाँ से देखिए x upon a plus y upon b किसके इक्वल है बच्चों, वन के इक्वल है, तो टर्म किसके इक्वल आ गई, one upon m plus n के इक्वल आ गई। एक बार यहाँ तक नोट कीजिए। अब यहाँ से ऊपर देखिए बच्चों, सबसे पहले फर्स्ट और ये सेकंड टर्म है और इस ये थर्ड टर्म है, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड टर्म को इक्वल रख लेते हैं। Now first equals to third, यानी कि फर्स्ट और थर्ड टर्म को अगर इक्वल रखोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी, y upon b to the power n is equals to one upon m plus n. यहाँ से बच्चों आपको क्या करना होता है, b की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, तो ये टर्म कितनी हो गई, b into m plus n और is equals to b to the power n. Implies that अगर b की वैल्यू निकालें तो कितनी हो जाएगी, y into m plus n की होल पावर कितनी हो जाएगी बच्चों, वन अपॉन एन हो जाएगी, क्योंकि इधर पावर एन है दूसरी साइड जाके कितनी हो जाएगी, वन अपॉन एन हो जाएगी। सेम आप किसके लिए करोगे, अगर आप इक्वेशन सेकंड और थर्ड को इक्वल रख दो तो, ठीक है। तो यहाँ से देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, x upon ए इंटू, अच्छा ये बच्चों इसके मिस्टेक हो गई, सॉरी, यहाँ से देखिए इसके इंटू में है एन, इंटू में है एन, तो यहाँ से कितना हो जाएगा ये बी इंटू एन हो जाएगा, तो ये एन कैसा चला जाएगा बच्चों, इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर आके किस में हो जाएगा डिवाइड में, तो टर्म कितनी हो जाएगी y into m plus n और अपॉन में कितना आ जाएगा एन। अब ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से कितनी है term, x upon a m is equals to one upon m plus n है, तो यहाँ से इसकी मल्टीप्लाई कर दोगे तो इधर पहुंच जाएगा, कितना हो जाएगा x into m plus n is equals to a into m हो जाएगा। ए की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है तो कितनी हो जाएगी x की पावर m plus n और अपॉन में कितना आ जाएगा m। अब यहाँ से क्या करोगे, a और b की वैल्यू को इक्वेशन सेकंड में पुट कर दोगे, तो लिख देंगे on putting the value of a and b in equation second. Equation second में वैल्यूज पुट करोगे तो a की जगह कितना आ जाएगा x into m plus n और अपॉन में कितना है m है, और इसकी होल पावर कितनी चल रही है बच्चों, m चल रही है, ठीक है। और इंटू b की जगह b की वैल्यू पुट करोगे कितनी है y into m plus n और अपॉन में कितना है n, and complete की होल पावर कितनी है n is equals to c की पावर कितनी है m plus N है। यहाँ तक नोट कीजिए। अब यहाँ से देखिए बच्चों इन टर्म्स को कैसे लिख सकते हो आप, x into Y, यहाँ से देखिए x की पावर कितनी है यहाँ पे m है, और यहाँ पे देखिए y की पावर कितनी है n, तो इसको क्या लिख सकते हो x की power m into y to the power n, और ये वाली टर्म क्या है m plus N यहाँ पे भी है और m plus N यहाँ पे भी है, दोनों के बेस सेम है तो पावर सेट हो जाएंगी, तो पावर कितनी हो जाएगी m plus N और अपॉन में देखिए कितना हो जाएगा m की पावर m और इंटू n की पावर n, क्योंकि इनकी होल पावर चल रही है तो सभी की हमने अलग अलग तोड़ ली, ठीक है। तो इक्वल में कितना आ गया c to the power m plus n and that is our required answer. Note कीजिए इसको। देखिए बच्चों इसका थर्ड पार्ट है a plus b is equals to c, ये आपको अपने आप करना है, इजी सा है, इसमें पावर्स वगैरह भी नहीं है जो आपको ज़्यादा डिफिकल्टी होगी क्वेश्चन में, इजीली हो जाएगा। सेम उसी तरीके से करोगे जैसे इससे पहले दो किए और आगे के भी दो कराऊंगी अभी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए इस वाले पार्ट को आपको अपने आप करना है, आंसर आएगा इसका x to the power one upon two plus y to the power one upon two is equals to c to the power one upon two. Note कीजिए इसको। देखिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, a square plus b square is equals to c square where c is a constant. तो इसके लिए भी सेम ऐसे ही करेंगे प्रोसेस जैसे कि स्टार्टिंग में हमने इससे पहले तीन क्वेश्चंस में किया है। तो सबसे पहले आप इक्वेशन फर्स्ट से क्या निकालोगे, इसको क्या लेट करोगे बच्चों इक्वेशन फर्स्ट, और इस वाले इक्वेशन को क्या लेट करोगे इक्वेशन सेकंड। इक्वेशन फर्स्ट का जब आप डिफ्रेंशिएशन करोगे तो वहां से आपको d b upon d a की वैल्यू कितनी मिल जाएगी माइनस के x into B square और अपॉन में कितना आ जाएगा y into ए स्क्वायर, जिसको आप लेट करोगे इक्वेशन नंबर थर्ड। यहाँ तक का प्रोसेस आपको सेम अपने आप करना है सॉल्व, ठीक है। उसके बाद में क्या लिखोगे from equation second, from equation second, equation second का डिफ्रेंशिएशन करोगे ए के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ से देखिए कितना हो जाएगा टू इंटू ए की पावर कितनी हो जाएगी टू माइनस वन यानी कि वन प्लस यहाँ से देखिए कितना हो जाएगा टू इंटू बी की power two minus one one हो जाएगा, और बी का करोगे कितना हो जाएगा d b upon d a, और सी कांस्टेंट है तो इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो गया। तो यहाँ से d b upon d a की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे देखिए वाले टर्म प्लस की है, इक्वल के उधर जाके कैसी हो जाएगी माइनस के, टू से टू कैंसिल आउट यानी कि d b upon d a किसके इक्वल आ गया माइनस के ए अपॉन बी के इक्वल आ गया। ये क्या हो गया equation number four. From equation From equation third and fourth, equation third and fourth से क्या करोगे, दोनों इक्वेशंस को इक्वल रख दोगे, यानी कि इक्वेशन थर्ड क्या थी, माइनस के एक्स इंटू बी स्क्वायर और अपॉन में कितना था वाई इंटू ए स्क्वायर, किसके इक्वल आ जाएगा यहाँ से माइनस के ए अपॉन बी के, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ से देखिए दोनों की मल्टीप्लाई कर लोगे कितना हो जाएगा, एक्स इंटू बी की power three is equals to y into a की पावर थ्री। अच्छा यहाँ पे एक्स है, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए एक्स के अपॉन में कितना आ जाएगा ए की cube is equals to y के अपॉन में कितना हो जाएगा बी की क्यूब। इसको आप और किस फॉर्म में लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो आप x upon a upon a square plus y upon b upon b square लिख सकते हो। क्यों, क्योंकि इसको अगर आप ऐड करोगे, सॉरी ये इक्वल का साइन है बीच में, इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, x upon a plus y upon b और अपॉन में कितना हो जाएगा a square plus b square. यहाँ से टर्म कितनी थी, x upon ए की cube is equals to y upon b की power three is equals to, यहाँ से देखिए इसकी वैल्यू कितनी थी वन, और अपॉन में देखिए a square plus b square किसके इक्वल दे रखा है आपको, सी स्क्वायर के इक्वल दे रखा है। तो ये आपके थ्री मेंबर्स बन गए, फर्स्ट ये रहा, सेकंड ये रहा, थर्ड ये रहा। एक बार फर्स्ट और थर्ड को इक्वल रख दोगे और एक बार सेकंड और थर्ड को, यहाँ तक नोट कीजिए। अब यहाँ से देखिए पहले फर्स्ट और थर्ड को इक्वल रख देते हैं, तो first is equals to third put करोगे तो कितना आ जाएगा एक्स अपॉन ए की power three is equals to one upon c square. Cross multiply करोगे तो एक्स सी स्क्वायर किसके इक्वल आ गया ए की पावर थ्री के, इंप्लाइज that अगर ए की वैल्यू निकालनी है तो वो कितनी आ जाएगी एक्स इंटू सी स्क्वायर, यहाँ पे इसकी पावर भी वन अपॉन थ्री और इसकी पावर भी वन अपॉन थ्री हो जाएगी। तो ये तो किसकी वैल्यू हो गई, ए की वैल्यू हो गई। अब क्या क्या निकालेंगे, अगर इक्वेशन हो सेकंड मेंबर को थर्ड मेंबर के इक्वल पुट करोगे तो कितनी आ जाएगी टर्म, वाई अपॉन बी की power three is equals to one upon c square. तो यहाँ से भी सेम ऐसी करोगे तो आपका b किसके इक्वल आ जाएगा, चलो पूरा सॉल्व कर देती हूँ। वाई सी स्क्वायर किसके इक्वल आ गया b की पावर थ्री के, तो b किसके इक्वल आ जाएगा y की power one upon three into c की पावर टू अपॉन थ्री। कैसे आई बच्चे वाली टर्म, यहाँ पे देखिए पावर कितनी है थ्री, इधर की साइड लेके जाओगे तो कितनी हो जाएगी वन अपॉन थ्री हो जाएगी। तो y की पावर वन अपॉन थ्री और यहाँ पे कितना है टू है, तो यहाँ पे पावर कितनी हो जाएगी टू अपॉन थ्री। अब क्या करोगे, on putting the value of a और बी किसमें, इक्वेशन सेकंड में, on putting the values of a and b in equation second, equation second में पुट करोगे तो यहाँ से देखिए कितना ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर यानी कि इस वाले टर्म का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा एक्स की power two upon three into c की पावर, इस वाली टर्म का स्क्वायर करोगे तो पावर कितनी हो जाएगी four upon three plus b square है यानी कि इसका स्क्वायर करोगे कितना हो जाएगा y की power two upon three into c की power four upon three is equals to कितना है बच्चों सी स्क्वायर है। यहाँ से देखिए कुछ कॉमन आ रहा है, c to the power four upon three common है तो उसको कॉमन ले लेंगे तो अंदर कितना बचेगा ये बचेगा। तो यहाँ से देखिए कॉमन कितना है बच्चों c की पावर फोर अपॉन थ्री, ये इधर मल्टीप्लाई में क्या इसको दूसरी साइड डिवाइड में लेके जा सकते हैं, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा c की पावर फोर अपॉन थ्री, यहाँ पे पावर प्लस की है ऊपर लेके जाओगे तो पावर कैसी हो जाएगी माइनस की हो जाएगी। जरा टू में से माइनस करना फोर अपॉन थ्री को कितना हो जाएगा, सिक्स में से माइनस करोगे फोर कितना बचेगा टू अपॉन थ्री बचेगा, यानी कि टू में से माइनस करोगे फोर अपॉन थ्री तो कितना बच रहा है, टू अपॉन थ्री बच रहा है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट लिख सकते हो किसके इक्वल है, टू अपॉन थ्री के इक्वल है, ठीक है। बच्चों यहाँ पे बोर्ड है तो मैं यहीं के ही रफ करके आपको समझा देती हूँ, ठीक है, और फिर रफ करके वहीं पे वो वैल्यू पुट कर देती हूँ। आपको नोटबुक में ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आप अगर बाद में नोटबुक खोल के बैठोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि स्टेप आपने कैसे किया था, ठीक है। तो आपको हर एक स्टेप जो भी मैं यहाँ पे कराती हूँ उसको रफ कर देती हूँ, तो आपको रफ नहीं करना, ठीक है। आपको क्या करना है, वो step as it is note करते हुए जाना है, ठीक है। तो यहाँ से यही क्या आ गया बच्चों, आपका आंसर आ गया। अब इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद में इसका फिफ्थ पार्ट देखिए क्या है, A B is equals to C square. ये जहाँ पे सी क्या है, कांस्टेंट है, ए क्या है पैरामीटर और बी क्या है फंक्शन है किसका, ए का। इसको भी आप सेम ऐसे ही सॉल्व करोगे स्टार्टिंग से लेके और कहाँ तक सॉल्व करोगे बच्चों, जब तक आपकी D B upon D A की वैल्यू, यानी कि इक्वेशन फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन करके D B upon D A किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस के एक्स इंटू बी स्क्वायर और upon y into a square. इसको क्या लेट किया था आपने, इक्वेशन नंबर थर्ड। यहाँ तक आपको अपने आप सॉल्व करना है, कभी छोड़ दो, ठीक है, एग्जाम में भी और वैसे भी नोटबुक में भी। तो यहाँ से देखिए टर्म आ गई। अब क्या करोगे, इसको इक्वेशन सेकंड लाइट करोगे, भाई वो तो इक्वेशन फर्स्ट, इसको इक्वेशन सेकंड लाइट करोगे तो डिफ्रेंशिएशन कर दोगे किसका, इक्वेशन सेकंड का with respect to a and b, regarding b as a function of a and x y and y are constant, ठीक है। एक्स और वाई कैसे होंगे, कांस्टेंट होंगे। तो यहाँ पे देखिए सी बी आपकी कैसी है, कांस्टेंट टर्म है, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे आप ए के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ से देखिए दो फंक्शन बन रहे हैं, एक ए और एक बी। तो first function as it is लिखा, सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन करोगे कितना आएगा, d b upon d a हो जाएगा, प्लस अब क्या करोगे, फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन ए का डिफरेंशिएशन करोगे, ए के रिस्पेक्ट में करोगे कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और इंटू में कितना आ जाएगा बी, और is equals to c constant term है तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो गया। यहाँ से अगर आप d b upon d a की वैल्यू निकालोगे तो कितनी हो जाएगी, यहाँ से देखिए ये प्लस के बी है, उधर की साइड जाएगा तो माइनस के बी हो जाएगा, ये इंटू में ए है, इधर की साइड आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो यहाँ से d b upon d a किसके इक्वल आ गया बच्चों, माइनस के बी अपॉन ए के इक्वल आ गया। इसको क्या लेट कर लोगे, इक्वेशन नंबर फोर लेट कर लोगे, तो इक्वेशन थर्ड को और फोर को क्या रख दोगे, इक्वल रख दोगे इक्वेशन थर्ड एंड फोर्थ से। तो यहाँ से देखिए टर्म कितनी आ जाएगी, माइनस के x b square upon y into a square किसके इक्वल आ गया, माइनस के बी अपॉन ए के, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, बी से एक पावर बी की कैंसिल आउट और एक ए से एक ए कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। तो यहाँ से टर्म कितनी बच गई, implies that x upon a is equals to, यहाँ से देखिए वाई इधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, वाई अपॉन बी हो जाएगा, क्योंकि ये वाई इधर मल्टीप्लाई में चला गया और ये इधर बी मल्टीप्लाई में, तो इधर आके किस में हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। दोनों टर्म्स को ऐड करोगे, इसके नीचे सपोज that one add कर लेते हैं, कोई फैक्ट नहीं पड़ेगा, क्यों किया हमने ऐसा। यहाँ पे देखिए अगर इन टर्म्स को ऐड करोगे तो कितना आएगा, x upon a plus y upon b और अपॉन में वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू, एंड इसकी वैल्यू आपको पता है कितनी होती है बच्चों, वन होती है। तो x upon a plus Y upon b, sorry plus नहीं है यहाँ पे, इक्वल का साइन है, y upon b is equals to ये वन के इक्वल होता है, तो टर्म कितनी आ गई वन अपॉन टू। ये आपका फर्स्ट मेंबर हो गया, ये सेकंड एंड ये थर्ड हो चुका है। तो क्या करोगे, पहले फर्स्ट और थर्ड को इक्वल रख दोगे, तो यहाँ से लिख देते हैं first is equals to third, तो x upon ए किसके इक्वल आ रहा है बच्चों, वन अपॉन टू के। यहाँ से अगर ए की वैल्यू निकालें तो ए किसके इक्वल हो जाएगा, टू एक्स के इक्वल हो जाएगा। इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दी और इसकी इधर मल्टीप्लाई कर दी। अब क्या करोगे, सेकंड और थर्ड मेंबर को इक्वल पुट करोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी, y upon b is equals to one upon two. फिर से मल्टीप्लाई करोगे तो b किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, टू वाई के इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ से a और b की वैल्यू किस में पुट कर दोगे, इक्वेशन सेकंड में, तो लिख देंगे on putting the values of a and b in equation second. Equation second में पुट करोगे तो देखिए आपकी टर्म कितनी आ जाएगी, ए की जगह पुट करोगे टू एक्स इंटू बी की जगह पुट करोगे कितना टू वाई और is equals to में कितना है सी स्क्वायर। तो यहाँ से टर्म कितनी आ गई four x y is equals to c square आ गई। चाहे तो आप इधर रूट भी लगा सकते हो, तो सी किसके इक्वल आ जाएगा, under root four x y के इक्वल आ जाएगा। तो किसी भी तरीके से आप लिख सकते हो, दोनों ही क्या होंगे बच्चों आपके ये आंसर्स होंगे, ठीक है, नोट कीजिए इनको। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, prove that the envelope of ellipse x square upon a square plus y square upon b square is equals to one having the sum of their semi axis constant and equal to c is the asteroid this. यानी कि सबसे पहले तो आपको बच्चों क्वेश्चन का मीनिंग समझ में आना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। प्रूव that, आपको प्रूव करके दिखाना है क्या, the envelope of ellipse. Ellipse की इक्वेशन आपको दे दी कितनी है, x square upon a square plus y square upon b square is equals to one. यहाँ पे देखिए आपको प्रूफ क्या करना है, envelope of ellipse. यानी कि सबसे पहली बात तो ये कि आपको ये इलिप्स की जो इक्वेशन दे रखी है इसका आपको क्या निकालना है, एनवलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो एनवलप अगर हम ड्रॉ करें तो यहाँ पे देखिए ये आपका मान लिया ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, और ये कौन सी है बच्चों, वाई एक्सिस है, ठीक है। तो इस पे अगर आप एक इलिप्स ड्रॉ करोगे तो वो कुछ इस टाइप से बनता है आपका। बोर्ड पे थोड़ा सही से नहीं बनेगा डायग्राम, ठीक है, बाकी देख लेना समझाने के लिए। ये आपका क्या है, एक इलिप्स है। इन्होंने कहा है यहाँ पे देखिए एक्स एक्सिस पे मान लिया सपोज that यहाँ पे ये वाली जो आपकी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस है कितनी लेट कर ली हमने ए, और यहाँ से यहाँ तक की ये वाली जो एक्सिस है वाई एक्सिस पे डिस्टेंस हमने लेट कर ली कितनी है, ये बी है, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा है कि प्रूफ करना है envelope of ellipse, इस इस वाले इलिप्स का जो एनवलप है having the sum of their semi axis constant. Having the sum, sum मतलब आपको पता है कितना होता है, जोड़ना, किसका, of their semi axis. Semi axis क्या होती है बच्चों, देखिए एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे जो ये आपका इलिप्स है ये किस पॉइंट तक जा रहा है, यहाँ से देखिए ए पॉइंट तक जा रहा है, ठीक है। कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, ए डिस्टेंस, यानी कि ए और वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे देखिए क्या है वैल्यू बी, यानी कि ए और बी जो इसकी सेमी एक्सिस है उनका जो सम है, सेमी एक्सिस का जो सम है वो किसके इक्वल है बच्चों, सी के इक्वल है। किसके इक्वल है, सी के इक्वल है। तो आपको क्या दिखाना है कि ये क्या है, एस्ट्रॉइड को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि ये आता है कितना, एस्ट्रॉइड। यानी कि इलिप्स की आपको जो इक्वेशन दे रखी है इसका एनवलप आप फाइंड करोगे तो वो कितना आएगा आपका, एस्ट्रॉइड के इक्वल आएगा। यानी कि एस्ट्रॉइड की इक्वेशन कितनी होती है, x to the power two upon three plus y to the power two upon three is equals to c to the power two upon three, ठीक है। तो ये कितना आएगा, एक एस्ट्रॉइड होगा, ठीक है। तो ये आपको इसमें क्या करना है, प्रूफ करके दिखाना है। और इक्वेशन आपने पता लगा ली जो आपको थ्योरी गिवन है, यानी कि हैविंग the सम, ये क्या रखता है, सम रखता है किसका, there semi axis constant, यानी कि जो इसकी सेमी एक्सिस है उनका क्या रखता है, सम रखता है, एंड इक्वल टू सी, जो कि किसके इक्वल होता है, सी के इक्वल होता है। तो यहाँ से आपको एक इक्वेशन कितनी मिल गई बच्चों, ए प्लस बी किसके इक्वल है, सी के इक्वल है। तो यहाँ से आपको क्या मिल चुकी है, ये टू इक्वेशंस मिल चुकी है, ठीक है। फर्स्ट वाली इक्वेशन फर्स्ट है और सेकंड को लेट कर लेना इक्वेशन सेकंड, इसको इक्वेशन फर्स्ट और इसको इक्वेशन सेकंड। अभी जो इससे पहले कितने सारे क्वेश्चंस किए हैं बिल्कुल उन्हीं की तरह सॉल्व करेंगे इसको भी हम। सबसे पहले क्या लिखेंगे, on differentiation equation first and second with respect to a, a के रेस्पेक्ट में करोगे, regarding b as a function, b as a function of a and x and y are constant। और x और y को कैसा लोगे बच्चों, एज अ कांस्टेंट ट्रीट करोगे। तो इक्वेशन फर्स्ट से देखेंगे सबसे पहले, तो यहाँ पे लिख देते हैं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। तो देखिए यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट का जब आप डिफरेंशिएशन करोगे ए के रिस्पेक्ट में तो टर्म कितनी आ जाएगी, एक्स स्क्वायर तो कांस्टेंट है, और वन अपॉन ए स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करोगे तो यहाँ से देखिए पावर ऊपर चली जाएगी, यानी कि, कि पावर माइनस टू का अगर आपको क्या करना है बच्चों, डिफरेंशिएशन करना है तो कैसे करते हो, पावर स्टार्टिंग में आ जाती है माइनस के टू, हाँ पावर कहाँ से आ जाती है बच्चों, स्टार्टिंग में आ जाती है, कितनी हो जाएगी माइनस के टू, और इंटू कितना हो जाएगा ए की power minus two minus one, यानी कि कितनी हो जाएगी पावर माइनस थ्री हो जाएगी। तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी टू इंटू ए की पावर माइनस थ्री, यानी कि माइनस के टू अपॉन ए की पावर थ्री, ठीक है। तो सेम यहाँ पे लिख देंगे वन अपॉन ए स्क्वायर कितना आया बच्चों, माइनस के टू अपॉन ए की पावर थ्री। यहाँ पे देखिए y square upon b square, y square constant है, वन अपॉन बी स्क्वायर का करोगे फिर से कितना आएगा माइनस, तो plus minus minus two upon b की पावर थ्री, और फिर से बी का करोगे तो कितना आ जाएगा d b upon d a हो जाएगा, और वन कैसी कॉन्स्टेंट टर्म है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो, माइनस कॉमन ले लोगे तो ये वाली टर्म भी प्लस की, ये वाली टर्म भी प्लस की, यहाँ से देखिए प्लस की दूसरी साइड जाके माइनस की हो जाएगी, तो two y square upon b की cube into d b upon d a किसके इक्वल आ जाएगा, यहाँ से माइनस के two x square upon a की पावर थ्री। टू से बच्चों टू कैंसिल आउट हो गया और कुछ कैंसिल नहीं होगा, तो यहाँ से देखिए d b upon d a किसके इक्वल आ जाएगा माइनस के X square. यहाँ से देखिए बी की क्यूब उधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा और अपॉन में यहाँ से देखिए वाई स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई में है तो उधर डिवाइड में आ जाएगा और इंटू ए की पावर थ्री। इसको क्या लेट कर लोगे आप, equation number third three let कर लोगे, ठीक है। यहाँ तक नोट कीजिए। यहाँ से देखिए बच्चों इक्वेशन सेकंड आपने क्या लेट की थी, from equation second. Equation second क्या मिली थी हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ए प्लस बी किसके इक्वल था, सी के इक्वल था। इंप्लाइज that अगर आप इसका डिफरेंशिएशन करोगे ए के रिस्पेक्ट में तो ए का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा वन, प्लस बी का कितना हो जाएगा बच्चों d b upon d a और is equals to c constant हमें इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो गया। तो यहाँ से d b upon d a किसके इक्वल हो जाएगा, इधर प्लस वन उधर जाके कितना हो जाएगा माइनस वन। इसको क्या लेट कर लोगे आप, इक्वेशन नंबर फोर। तो इक्वेशन थर्ड को क्या रख दोगे बच्चों, इक्वेशन नंबर फोर के इक्वल पुट कर दोगे। तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी देखिए माइनस के एक्स स्क्वायर बी की power three upon y square into a की power three is equals to minus one. Minus से माइनस कैंसिल आउट हो गया तो टर्म कितनी आ गई बच्चों, एक्स स्क्वायर अपॉन ए की cube is equals to y square इधर डिवाइड में इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा और यहाँ से बी की क्यूब इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। इसको आप और किस फॉर्म में पुट कर सकते हो बच्चों, यहाँ से देखिए इसको आप और क्या लिख सकते हो, x square upon a square upon a लिख सकते हो is equals to इसको क्या लिख सकते हो, y square upon b square upon b लिख सकते हो। हमने ऐसा क्यों लिखा, अगर इन सभी को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा x square upon a square plus y square upon b square और अपॉन में कितना आ जाएगा ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से ऊपर देखिए एक बार, तो आपको पता है ये वाली टर्म तो कितनी है एक्स स्क्वायर अपॉन ए की पावर थ्री और is equals to y square upon b की power three is equals to, यहाँ से देखिए x square upon a square plus y square upon b square किसके इक्वल है, वन के इक्वल है और अपॉन में ए प्लस बी किसके इक्वल था इक्वेशन सेकंड से बच्चों, सी के इक्वल था। तो ये आपका फर्स्ट मेंबर, ये सेकंड और ये थर्ड। एक बार क्या करोगे, फर्स्ट को थर्ड के इक्वल रख दोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी एक्स स्क्वायर अपॉन ए की cube is equals to one upon c. C को इधर की साइड लेके आओगे तो कितना हो जाएगा बच्चों ये वाली term c x square is equals to a की पावर थ्री और इंप्लाइज that अगर ए की वैल्यू निकालोगे कितनी आ जाएगी सी की पावर वन अपॉन थ्री और इंटू एक्स की पावर टू अपॉन थ्री। अब क्या करोगे, टू को और थ्री को इक्वल रख दोगे तो टर्म कितनी आ जाएगी वाई स्क्वायर अपॉन बी की power three is equals to one upon c. इधर मल्टीप्लाई करोगे तो सी वाई स्क्वायर किसके इक्वल आ गया बी की क्यूब के, और अगर यहाँ से बी की वैल्यू निकालोगे कितनी आ जाएगी सी की power one upon three into y की पावर टू अपॉन थ्री। यहाँ से क्या कर दोगे, इन वैल्यूज को इक्वेशन नंबर सेकंड में पुट कर दोगे। तो यहाँ से ऊपर देखिए लाइन लिख देना on putting the values of a and b in equation second. तो इक्वेशन सेकंड कितनी थी, a plus b equals to c, तो ए कितना है यहाँ से देखिए सी की power one upon three into x की power two upon three plus b कितना है बच्चों सी की power one upon three into y की पावर टू अपॉन थ्री और is equals to में कितना है सी है। यहाँ से देखिए क्या कोई टर्म कॉमन आ रही है, सी की power one upon three common है तो कॉमन लिख लिया, अंदर कितना बचा एक्स की power two upon three plus y to the power Two upon three is equals to c. यहाँ पे देखिए इधर मल्टीप्लाई में दूसरी साइड जाके डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि इधर कितना हो जाएगा सी की power one upon three, power plus में है, ऊपर लेके जाओगे तो किस कैसी हो जाएगी माइनस में। यहाँ पे पावर ऑलरेडी वन है और इसमें से माइनस कर दोगे वन अपॉन थ्री, तो वन में से माइनस करोगे वन अपॉन थ्री कितना बच जाएगा टू अपॉन थ्री। तो यहाँ से टर्म कितनी आ गई, ये किसके इक्वल हो गया बच्चों, टू अपॉन थ्री के इक्वल हो गया यहाँ से, ठीक है। और यही क्या है आपका आंसर है, नोट कीजिए इसको। देखिए बच्चों उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, find the envelope of a system of concentric and coaxial ellipse of constant area. Question को देख के डरना नहीं है, इस बार इन्होंने क्या दे दिया, कंप्लीट लैंग्वेज में दे दिया। अगर मैं बोलूँ कि आपने ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम इसकी तरह ये क्वेश्चन किया हुआ है तो आप सोचोगे कि पता नहीं मैम ने क्या बोल दिया, ठीक है, क्योंकि ये इसमें क्या कर दिया आपको लैंग्वेज में क्वेश्चन दे दिया। आपको क्या कह दिया, find the envelope of a system of concentric and coaxial ellipse. तो ध्यान देना बाद में क्या बोल दिया इन्होंने, इलिप्स बोल दिया, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले तो क्या कि आपको एनवलप की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट करनी है। फाइंड क्या करना है, एनवलप फाइंड आउट करना है, और किसका, कंसेंट्रिक एंड कोएक्सियल इलिप्स का। और इलिप्स की इक्वेशन आपको पता है कि क्या होता है, we know that, हम जानते हैं कि the concentric and coaxial ellipse is कितना होता है बच्चों, क्या होती है इलिप्स की equation, x square upon a square plus y square upon b square is equals to one. इतने सारे क्वेश्चंस कर लिए, अभी तक इलिप्स की इक्वेशन याद नहीं हुई तो बस हो गया काम, ठीक है। तो ये क्या था आपका, इलिप्स था ऑफ कांस्टेंट एरिया। इसका एरिया क्या है, कांस्टेंट है। तो सबसे पहले तो बच्चों मैं आपको बुक पे एक बार दिखा देती हूँ कि आपको क्वेश्चन में दिया क्या हुआ है। काफी लॉन्ग क्वेश्चन था इसलिए मैंने सारा कंप्लीट नोट नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टर्म आप देख सकते हो, एक सेकेंड, ये रहा। यहाँ पे देखिए बच्चों क्या है, taking the common centre as origin and the common axis as coordinate axis, let the equation of the family of ellipse be x square upon a square plus y square upon b square equals to one. यानी कि यहाँ पे आपको क्या दे दिया कि इक्वेशन किसकी, इलिप्स की इक्वेशन क्या है बच्चों, ये वाली इक्वेशन आपको दी हुई है। The area of an ellipse is pi a b. यहाँ से देखिए एरिया क्या दिया हुआ है बच्चों इलिप्स का, pi into a into b दिया हुआ है। Since the ellipse are of constant area, जहाँ पर इलिप्स का एरिया कैसा है बच्चों, कांस्टेंट है। So let a b is equals to c square. तो यहाँ पे ए बी किसके इक्वल लेट करोगे, सी स्क्वायर के इक्वल लेट करोगे, where c is the constant, जहाँ पे सी क्या है, कांस्टेंट है। Now find the envelope ऊपर, और आपको क्या करना है बच्चों, एनवलप की वैल्यू इसमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। समझ में आ गया, इलिप्स की इक्वेशन आपको दी हुई है और इन्होंने क्या कहा है कि इलिप्स का जो एरिया है यानी कि पाई ए बी कांस्टेंट है, तो इसलिए आप इसको क्या लेट कर सकते हो, a b is equals to c square let कर सकते हो, जहाँ पे सी कैसा है, कांस्टेंट है। और अब आपको क्या करना है, एनवलप की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपने इलिप्स की इक्वेशन नोट कर ली है जो होती है। अब क्या लिखोगे इसमें, एरिया एरिया लिखोगे। Now Now the area of ellipse, the area of ellipse is कितना है बच्चों, पाई ए बी, जो कि कैसा है, कांस्टेंट है। सो let, इसलिए आप क्या लेट कर सकते हो कि ए बी किसके इक्वल है, सी स्क्वायर के इक्वल है, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन में हिंट में दिया हुआ होगा कि अगर एरिया, इलिप्स का एरिया कितना होता है, पाई ए बी होता है, तो अगर ये कांस्टेंट है, एरिया को क्या बोला इन्होंने, कांस्टेंट बोला, तो ये अगर ये कांस्टेंट है तो आप लेट क्या कर लोगे कि ए बी किसके इक्वल है, सी स्क्वायर के। क्यों? क्योंकि अगर वो कांस्टेंट टर्म है तो पाई बी कैसा है, कांस्टेंट है, यानी कि ए बी किसके इक्वल हो जाएगा, कांस्टेंट टर्म के, और कांस्टेंट टर्म को आप क्या लेट कर सकते हो यहाँ पे, सी स्क्वायर लेट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर वाली फॉर्म में दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ से इसको लेट कर लेना इक्वेशन फर्स्ट और इसको लेट कर लेना इक्वेशन सेकंड। अब ये क्वेश्चन कैसा बन चुका है, जैसे कि अभी आपने क्वेश्चंस कितने ही सारे किए हुए हैं। तो यहाँ से देखिए क्या करोगे, on differentiation equation first and second with respect to a, taking b as a function of a and x and y are constant, और x और y को कैसा लोगे, एज अ कांस्टेंट ट्रीट करोगे। तो यहाँ से देखिए इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट का करोगे सबसे पहले डिफरेंशिएशन, तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, और इक्वेशन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करने के बाद में अभी बच्चों इससे पहला जो क्वेश्चन किया है बिल्कुल सेम इसी की तरह था क्वेश्चन नंबर फोर, उसमें भी आपको एलिप्स की इक्वेशन दे रखी थी, तो वहां से अगर आप थोड़ा सा सोल्व कर लेते हो इक्वेशन फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करके, तो d b upon d a की वैल्यू कितनी आई थी बच्चों, माइनस के एक्स स्क्वायर अपॉन बी के cube upon y square into a की पावर थ्री, यही आई थी। इसको लेट कर लेना बच्चों इक्वेशन नंबर थर्ड। अब यहाँ से ऊपर देखिए, ये तो किसकी वैल्यू आ गई बच्चों, आपने इक्वेशन फर्स्ट को सॉल्व किया, उसका डिफरेंशिएशन किया ए के रिस्पेक्ट में, then आपकी इक्वेशन थर्ड आ गई। अब किससे करोगे बच्चों, इक्वेशन सेकंड का क्या कर दोगे, डिफरेंशिएशन कर दोगे। तो यहाँ से देखिए इक्वेशन सेकंड क्या है, ये है, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे, आपका फर्स्ट फंक्शन है, ये second function, first function as it is, second function का डिफरेंशिएशन करोगे ए के रिस्पेक्ट में तो कितना आएगा, d b upon d a plus, अब क्या करोगे, फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, ए का डिफरेंशिएशन ए के रिस्पेक्ट में करोगे तो कितना हो जाएगा वन, और इंटू में कितना है बी, सी तो कांस्टेंट टर्म है, इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से अगर आप d b upon d a की वैल्यू निकालोगे तो ये इधर प्लस बी है, उधर जाके माइनस बी हो जाएगा, और ये इधर इंटू में है तो इधर आके कैसा हो जाएगा, डिवाइड में। ये कौन सी आ गई बच्चों, इक्वेशन नंबर फोर आ गई। अब क्या करोगे, इक्वेशन थर्ड को और फोर को क्या कर दोगे, इक्वल पुट कर दोगे, तो यहाँ से आपकी टर्म कितनी आ जाएगी बच्चों, यहाँ से देखिए कितना है, माइनस के एक्स स्क्वायर बी की cube upon y square into a की क्यूब is equals to, यहाँ से कितना है माइनस के बी अपॉन ए, माइनस से माइनस कैंसिल आउट, बी से एक पावर बी की कैंसिल आउट और ए से एक ए कैंसिल आउट, तो एक्स स्क्वायर अपॉन कितना बचा ए स्क्वायर, किसके इक्वल आ गया बच्चों, y square upon b square के इक्वल आ गया। वाई स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई में और ये बी स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड में चला गया, ठीक है। इसको आप और किस फॉर्म में लिख सकते हो, यहाँ से देखिए जरा, इसको आप लिख सकते हो बच्चों एक्स स्क्वायर, चलो यहीं पे लिख के दिखा रही हूँ मैं इसको, x square upon a square और अपॉन वन लिख सकते हो बच्चों, कोई फैक्ट नहीं पड़ा। और इसको क्या कर सकते हो, इन दोनों को अगर आप जोड़ोगे तो कितना होएगा, x square upon a square plus y square upon b square is equals to one, और वन को ऐड करोगे कितना होएगा टू, और इसकी वैल्यू कितनी है बच्चों वन है, इसकी वैल्यू कितनी है वन है इक्वेशन फर्स्ट से, तो यहाँ पे टर्म कितनी आ गई वन अपॉन टू, और इधर टर्म कितनी है y square upon b square, और इधर टर्म कितनी है x square upon a square. तो ये फर्स्ट मेंबर, ये सेकंड और ये थर्ड। अब क्या करोगे, एक बार तो फर्स्ट और थर्ड को इक्वल रख दोगे, एक बार टू और थ्री को इक्वल रख दोगे। तो यहाँ से देखिए आपकी टर्म क्या बन जाएगी, जब आप फर्स्ट को और थर्ड को इक्वल पुट करोगे तो यहाँ से कितना है x square upon a square is equals to one upon two, इधर मल्टीप्लाई करोगे तो टू एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों ए स्क्वायर के इक्वल, और अगर ए की वैल्यू निकालोगे तो कितनी हो जाएगी वो टू एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, यानी कि ए किसके इक्वल हो जाएगा टू टू ज़ा फोर और एक्स की पावर फोर हो जाएगी यहाँ से। अब क्या करोगे, एक बार टू और थ्री को इक्वल पुट करोगे तो यहाँ से टर्म कितनी आ जाएगी देखिए y square upon b square is equals to one upon two, तो यहाँ से टर्म कितनी आ गई two y square is equals to b square, और अगर आप ओनली बी की बात करो तो कितनी हो जाएगी टू वाई स्क्वायर की पावर, एक सेकंड बच्चों यहाँ पे स्क्वायर है तो इधर की साइड जाके पावर कैसी होगी वन अपॉन टू होगी, कैसी हो जाएगी ये वन अपॉन टू हो जाएगी, इसको यहीं पे छोड़ दो, ठीक है। और सेम इसमें भी कैसी हो जाएगी पावर वन अपॉन टू हो जाएगी। ये किसकी पावर वैल्यू आ गई बच्चों, बी की वैल्यू आ गई। अब ए और बी की वैल्यू को किसमें पुट कर दोगे इक्वेशन सेकंड में, तो from equation second, equation second में पुट करोगे वैल्यूज, तो इक्वेशन सेकंड कितनी थी a b is equals to c square, a कितना है टू एक्स स्क्वायर की whole power one upon two into b कितना है टू वाई स्क्वायर की whole power one upon two और is equals to में कितना है सी स्क्वायर। अब क्या करो बच्चों, अगर दोनों साइड क्या कर लो, दोनों साइड का स्क्वायर ले लो, taking square on both sides, तो आपकी टर्म कितनी आ जाएगी अगर दोनों साइड का स्क्वायर ले लोगे तो यहाँ पे देखिए इसका स्क्वायर लोगे तो टू से टू कैंसिल आउट, तो यहाँ पे टर्म कितनी बची टू एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर लोगे तो यहाँ से टर्म कितनी बचेगी टू वाई स्क्वायर, और यहाँ से स्क्वायर ले लोगे तो कितने हो जाएगी पावर फोर, तो यहाँ से देखिए टू टू से कितने होते हैं four, x square y square किसके इक्वल आ गया सी की पावर फोर के इक्वल आ गया, and that is our required envelope, ठीक है। तो नीचे लिख दोगे which is required envelope. और इसी के साथ में बच्चों ये आपकी जो एक्सरसाइज टू है ये भी आज कंप्लीट होती है। इस एक्सरसाइज में ओनली यही क्वेश्चंस थे जो आपको करने थे, और इसी टाइप के क्वेश्चंस जो है मोस्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं, और जितने भी क्वेश्चंस कराए हैं सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का मैंने एक फर्स्ट पार्ट कराया था आपको, a to the power n plus b to the power n is equals to c to the power n, which is the most important question, ठीक है। कई बार एग्जाम्स में आ चुका है ये, तो इनमें से कोई सा भी पार्ट आपको नहीं छोड़ना है, बहुत ईजी से क्वेश्चन है एंड कई बार एग्जाम्स में आपसे पूछे भी गए हैं, तो ओनली आपको यही क्वेश्चंस करने थे एक्सरसाइज टू के। अब नेक्स्ट टर्न पर यानी कि कल हम एक्सरसाइज थ्री स्टार्ट करेंगे और कल ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखो बच्चों, कल के लिए मैं आपसे फिर से माफ़ी चाहती हूँ because कल किसी वजह से आपकी क्लास जो है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी, बट अब ऐसा नहीं होगा। मैं कोशिश करूँगी बिल्कुल रेगुलर आपको क्लास प्रोवाइड हो, तो कल से आपको बिल्कुल रेगुलर क्लासेस मिलेंगी। एंड कल ये एक्सरसाइज आपकी जो एक्सरसाइज थ्री है वो कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि envelope evolutes and involutes chapter आपका कंप्लीट हो जाएगा। एंड कोशिश करेंगे कि मंडे से मंडे से आपका क्या करेंगे बच्चों, न्यू चैप्टर इसका स्टार्ट कर देंगे, I think एजम टॉट से शायद से, तो जो भी इससे नेक्स्ट चैप्टर होगा वो हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज की video में बस इतने ही। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ में बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे साथ में जुड़ सकें और हमारी फैमिली और भी ज़्यादा बड़ी हो सके। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो आज की video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।